हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है test iq में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Thermometric Property क्या होती है। इस वीडियो में हम Thermometric Property के बारे में जानेंगे और कौन-कौन सी प्रॉपर्टी कौन से Thermometer के लिए यूज़ होती हैं ये भी हम इस वीडियो में जानेंगे। इस टॉपिक से एक क्वेश्चन OBJECTIVE EXAM में पूछा जाता है तो बहुत सारे स्टूडेंट को कन्फ्यूजन रहता है, इसलिए हम बहुत ही बेसिक तरीके से इस वीडियो में समझेंगे कि कौन से Thermometer की कौन सी Thermometric Property होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि इसकी डेफिनेशन क्या है, यानी कि Thermometric Property होती क्या है। The property of an object which changes with temperature is called the thermometric property. जैसा कि नाम से पता चल रहा है कि थर्मो यानी कि टेम्परेचर की बात हो रही है, तो ऐसी प्रॉपर्टी जो टेम्परेचर के साथ में वेरी कर रही है, यानी कि मैं सिंपल भाषा में आपको बताऊं तो ऐसी कोई प्रॉपर्टी जो चेंज हो रही है किसके साथ में, टेम्परेचर के साथ में। तो यदि हमको टेम्परेचर नहीं पता है और वो प्रॉपर्टी यदि हमको पता है कि कैसे चेंज हो रही है तो हम टेम्परेचर निकाल पाएंगे उसके लिए। जैसे for example for constant volume gas thermometer, यदि मैं इस Thermometer की बात करूं जहां पे वॉल्यूम क्या है, कांस्टेंट है, तो आप सभी को पता है जब हमारा वॉल्यूम जो है वो कांस्टेंट होगा, V बराबर C होगा, तो PV बराबर क्या होता है, MRT, ये आप सभी को पता है। तो हमने यहाँ पे V क्या मान लिया है, कांस्टेंट, तो P is proportional to T हो जाएगा, या फिर मैं कह सकता हूँ T is proportional to P, एक ही बात है। तो कहने का मतलब है कि जब हमारा प्रेशर चेंज होगा या इंक्रीज होगा तो टेम्परेचर भी इंक्रीज होगा, प्रेशर डिक्रीज होगा तो हमारा टेम्परेचर डिक्रीज होगा। यानी कहने का मतलब है ये दोनों प्रोपोर्शनल हैं। तो मैं इसको कह सकता हूँ temperature is the function of pressure only, क्योंकि यहाँ पे वॉल्यूम कांस्टेंट है। तो यदि आपका वॉल्यूम कांस्टेंट है तो प्रेशर जब चेंज होगा तभी टेम्परेचर चेंज होगा। तो यदि मुझे प्रेशर चेंजेस पता है तो मैं वहाँ पे टेम्परेचर निकाल पाऊँगा। तो कांस्टेंट वॉल्यूम गैस Thermometer के लिए Thermometric Property क्या हो गई, प्रेशर हो गई। तो यहाँ पे जो है Thermometric Property क्या होगी, हो जाएगी, प्रेशर। तो जब भी आपको पूछे कि कांस्टेंट वॉल्यूम गैस Thermometer के लिए Thermometric Property क्या होगी, तो आपका आंसर हो जाएगा प्रेशर। और यही क्वेश्चन OBJECTIVE के तौर पे हर एग्जाम में पूछा जाता है। फिर हम देखते हैं कांस्टेंट, अ, प्रेशर गैस Thermometer के लिए, जैसा कि यहाँ पे लिखा गया है for constant pressure gas thermometer. तो सिमिलरली आप सभी को पता है जब हमारा प्रेशर कांस्टेंट होगा तो क्या हो जाएगा, V is proportional to T हो जाएगा, क्योंकि PV बराबर अभी मैंने आपको बताया था MRT होता है, ये आप सभी को पता है। तो यहाँ पे प्रेशर कांस्टेंट है, इसका मतलब V is proportional to T, या फिर कह सकते हैं T is proportional to V, और मैं इसको कह सकता हूँ T is the function of volume. तो जब हमारा प्रेशर कांस्टेंट होगा तो Thermometric Property क्या हो जाएगी, वॉल्यूम। तो ऐसे भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। फिर हम डिफरेंट टाइप ऑफ Thermometer देखते हैं जहाँ पे Thermometric Property पूछी जाती है।
तो आप सभी को ये समझ में आ गया कि Thermometric Property होती क्या है। अब यदि हम बात करें कि यदि हमारा इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस Thermometer है जिसमें हम थर्मिस्टर को कंसिडर करते हैं, तो वहाँ पे Thermometric Property क्या होगी, तो वहाँ पे होगी रेजिस्टेंस। तो जब भी एग्जाम में पूछा जाए कि इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस Thermometer के लिए Thermometric Property क्या होगी, तो आपका आंसर हो जाएगा रेजिस्टेंस, या फिर थर्मिस्टर पूछे तो भी आपका आंसर रेजिस्टेंस हो जाएगा। फिर यदि आपको पूछे कि Thermocouple, जब बात आती है Thermocouple की, तो वहाँ पे ईएमएफ या फिर वोल्टेज डिफरेंस जो होता है वो Thermometric Property होती है। क्योंकि आप सभी को पता है Thermocouple क्या होता है, आपने वो प्रैक्टिकल किया होगा जहाँ पे दो वायर होते हैं वहाँ पे वोल्टेज डिफरेंस होता है जिसकी वजह से ईएमएफ जनरेट होता है, तो वहाँ पे Thermocouple बनता है। तो Thermocouple में या तो आपका ऑप्शन में क्या रहेगा, ईएमएफ या फिर वोल्टेज डिफरेंस, यानी वोल्टेज डिफरेंस की वजह से ही ईएमएफ जनरेट होता है। तो ये दोनों क्या हो जाएगा, Thermometric Property. और यदि हम बात करें ordinary thermometer, for example mercury thermometer, आप सभी को पता है कि जनरली आपने जो भी Thermometer देखे होंगे वहाँ पे उसमें मरकरी यूज़ होता है। तो वहाँ पे Thermometric Property क्या होती है, वहाँ पे लेंथ या फिर वॉल्यूम, क्योंकि आप सभी को पता है जो आपने बेसिक Thermometer देखा है तो वहाँ पे जो ये मरकरी की जितनी हाइट बढ़ती है उसी हिसाब से हम क्या देखते हैं, Thermometer की प्रॉपर्टी देखते हैं। तो ऑर्डिनरी Thermometer पूछा जाए या फिर मरकरी Thermometer पूछा जाए तो वहाँ पे लेंथ या फिर वॉल्यूम हो जाएगा। लेंथ भी ऑप्शन हो तो भी आपका आंसर सही हो जाएगा, या फिर वॉल्यूम पूछे तो भी आपका आंसर सही हो जाएगा। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पे constant pressure, constant volume, electrical resistance thermometer, thermocouple और ऑर्डिनरी Thermometer, इन सभी को जो है डिस्कस कर लिया है कि इसमें Thermometric Property क्या होती है। यहाँ से आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन पक्का हो जाएगा। तो फ्रेंड्स ये था छोटा सा वीडियो। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। Thank you.